So Hello Friends, एक बफर से स्वागत है आपका आपके अपनी यूटूब चैनल Film Me Forever पर तो भाई सहाब डंकी मूवी के टीजर का फर्स्ट रिव्यू निकल कर आ चुका है, फर्स्ट रिव्यू आउट हो चुका है और ये इतना ज्यादा positive आया है, इतना ज्यादा वैसे वाया है कि आप लोग भी डंकी की टीजर का फर्स्ट रिव्यू देखने के बाद डंकी टीजर के लिए बहुत ज्यादा excited होने वाले हैं अब सबसे पहले बता दें कि डंकी मूवी का टीजर फिलहाल अभी तक नहीं आया है लेकिन दोस्तों जो बड़े-बड़े critics होते हैं movies से related जो टीजर का review करते हैं उन्हें टीजर को YouTube पर Twitter पर आने के पहले ही दिखा दिया जाता है ऐसे में दोस्तों एक बहुत बड़े critics है YouTube पर और साथ में दोस्तों उनका Twitter पर एक page भी है Always Bollywood करके तो Always Bollywood जो critics हैं उन्हें दोस्तों डंकी का टीजर दिखाया गया और उनकी तरब से जो review निकल कर आया है वो कमाल का review निकल कर आया है उन्हें दोस्तों Twitter पर review करते हुए डंकी के बारे में लिखा है कि Just watch the 58-second lengthy teaser of donkey इसके बाद उन्हें लिखा है In the word one of frame, donkey teaser is breach of fresh air and excited near to watch SR के new generation and ultra massive scenes यानि कि दोस्तों कुल मिला कर उनका कहना है कि यहाँ पर हमें कुछ ना कुछ new generation के SR के देखने को मिलने वाले है और एक बिलकुल ताजा हवा यनकी fresh air ताजा हवा के बीच में वो हमें गूमते फिरते हुए नजर आएंगे यहाँ पर दोस्तों उन्हों जो rating दी है वो donkey की teaser को 5 message 4 out of 5 rating दी है इनकी 5 message 4 star दिया हुआ है अब फिर से दोस्तों वही हो रहा है जो पठान मूवी और जवान मूवी के सांथ हुआ था कि जो उनके teaser trailer है वो सभी critics को बहुत ही जादा पसंद आये थे और अब सेम जो donkey का teaser है वो always bollywood जो की बहुत बड़े twitter पर critics है उन्हें पसंद आ चुका है अब ऐसे में देखना बहुत ही excited होगा कि जब 58 second का teaser निकल कर सामने आता है तो वो हमें कैसा लगता है क्या-क्या उस teaser में दिखाया जाता है फिलाल आप बताईए कि आप डंकी के teaser के लिए कितने excited है हमें comment में जरूर बताईए साथ ही movie से जुड़ी हर छोटी विडियो अपडेट के लिए सब्सक्राइब करके रखिए आपके अपनी यूट्यूब चैनल फिल्मी फॉराइवर को